नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको एक्सेल में कैसे मंथली Salary Slip बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। दोस्तों, यहाँ पे देखिए, मैंने ऑलरेडी एक्सेल में Salary Slip का एक फॉर्मेट डिज़ाइन किया है। तो यही Salary Slip के फॉर्मेट को मैं आपको एक्सेल में डिज़ाइन करके दिखाऊंगा और इसके साथ सारे कैलकुलेशंस को भी करके यहाँ पे आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे Microsoft Excel को ओपन कर लिया और अभी हम जाएंगे व्यू टैब में। व्यू टैब से पेज का जो सेटअप है इसको चेंज कर लेंगे, प्रिंट लेआउट में इसको अप्लाई करेंगे। क्लिक करने के साथ ही प्रिंट लेआउट का फॉर्मेट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे कॉलम को थोड़ा एडजस्ट करूँगा। मैं यहाँ पे चारों साइड से एक एक रो और एक एक कॉलम को छोड़ के Salary Slip के फॉर्मेट को डिज़ाइन करूँगा, क्योंकि वो चारों साइड में मैं बॉर्डर अप्लाई करूँगा, इसीलिए मैं लेफ्ट राइट टॉप और बॉटम से एक एक करके रो को छोड़ दूंगा। आप आपकी ज़रूरत के अनुसार यहाँ पे आप सेल को एडजस्ट कर लेना। तो मेरा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। अब मैं यहाँ पे एक एक करके डिज़ाइन को स्टार्ट करूँगा। सबसे पहले मैंने एक रो को छोड़ के यहाँ पे इनको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करके इसको मार्ज करेंगे। होम टैब में जाएंगे, होम टैब में यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर ऑप्शन है, जहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही आपका सेल जो है वो यहाँ पे मार्ज हो जाएगा। आप यहाँ पे अपने कंपनी का नाम यहाँ पे लिखेंगे, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा A B C Infocom private limited. एक बार बाहर क्लिक करेंगे, फिर इसको सिलेक्ट करके इसका साइज़ को इंक्रीज़ कर लेंगे, क्योंकि ये कंपनी का नाम है और इसको थोड़ा हाईलाइट रखने से अच्छा लगेगा। और यहाँ पे बोल्ड कर देंगे इसको। अब दूसरे वाले सेल को भी सिलेक्ट करके मार्ज करेंगे और यहाँ पे कंपनी का एड्रेस लिखेंगे। मर्ज एंड सेंटर में क्लिक करेंगे, मार्ज हो जाएगा और यहाँ पे आप कंपनी का एड्रेस यहाँ पे टाइप कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे टाइप किया। फिर सेम नीचे वाले सेल को सिलेक्ट करके यहाँ पे हम लिखेंगे मंथली Salary Slip, मार्ज करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे मंथली Salary Slip. फिर इसको सिलेक्ट करके इसका साइज़ को थोड़ा इंक्रीज कर देंगे। अब मैं यहाँ पे Salary Slip का बाकी जो पार्ट है उसको डिज़ाइन करना स्टार्ट करूँगा। एक रो को छोड़ के मैं यहाँ पे लिखूँगा एम्प्लॉय आईडी, इसके बाद एक्सेल को छोड़ के यहाँ पे लिखूँगा एम्प्लॉय नेम, फिर नीचे लिखूँगा डेजिग्नेशन, और यहाँ पे लिखूंगा month of salary, month of salary. अब मैं यहाँ पे नीचे एक सेल को छोड़ के दो सेल को मार्च करूँगा और मार्च करने के बाद वहाँ पे लिखूंगा इनकम, और सेम ही उसके साइड में दो सेल को और मार्च करूँगा और वहाँ पे लिखूंगा डिडक्शंस। मतलब कि सैलरी में जो सारे पैसे आपके इनकम में जुड़ेगा वो इनकम के साइड होगा और जो आपके सैलरी से डिडक्ट होगा वो डिडक्शन के साइड में हम लिखेंगे। तो यहाँ पे इनकम में सबसे पहले हम लिखेंगे बेसिक सैलरी, फिर नीचे लिखेंगे डीए, फिर TA, HRA, gross pay. Gross pay क्या होता है? ग्रॉस पे आपका जो basic DA, TA, HRA सारे का एडिशन यहाँ पे आएगा। और डिडक्शन में सबसे पहले हम लिखेंगे प्रोविडेंट फंड, उसके बाद लोन, ईएसआई, टैक्स और लास्ट में लिखेंगे टोटल डिडक्शन। यहाँ पे टोटल डिडक्शन मतलब provident fund, loan, ESI and tax का जो टोटल अमाउंट है वो यहाँ पे आपको दिखाएगा टोटल डिडक्शन में। इसके बाद नीचे हम लिखेंगे नेट सैलरी, जो कि ग्रॉस पे से टोटल डिडक्शन माइनस करके जो अमाउंट आएगा वो होगा आपका नेट सैलरी। अब मैं यहाँ पे नीचे दो सेल को मार्च करूँगा और मार्च करके वहाँ पे लिखूंगा साइन ऑफ एम्प्लॉय, और सिग्नेचर के लिए थोड़ा जगह यहाँ पे रखेंगे जो मैंने यहाँ पे अंडरस्कोर यूज़ करके किया है। और सेम प्रोसेस यूज़ करके उसके साइड में और दो सेल को सिलेक्ट करेंगे और वहाँ पे लिखेंगे मैनेजर, मतलब कि ये मैनेजर के सिग्नेचर का जगह होगा। तो यहाँ पे अंडरस्कोर यूज़ करके सेम स्पेस यहाँ पे क्रिएट करेंगे थोड़ा सिग्नेचर के लिए। अब मैं ये salary slip को थोड़ा डेकोरेट करूँगा। तो सबसे पहले मैं कुछ बॉर्डर यहाँ पे अप्लाई करूँगा। इसके लिए सबसे पहले मैं मंथली salary slip जो सेल है उस पर क्लिक करूँगा। होम टैब से बॉर्डर बटन से थिक बॉटम बॉर्डर जो ऑप्शन है इसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे। ये देखिए, फिर मैं यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी, एम्प्लॉय नेम जो इनको है इन सेल को सिलेक्ट करके यहाँ पे ऑल बॉर्डर अप्लाई कर दूंगा। सेम ही प्रोसेस यूज़ करके इनकम से नेट सैलरी में जाके इनको भी सिलेक्ट करके ऑल बॉर्डर अप्लाई कर दूंगा। ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी मैं पूरा salary slip को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद एक आउटलाइन बॉर्डर अप्लाई करूंगा। ये मैंने सेल को सिलेक्ट किया, फिर मैं जाऊंगा बॉर्डर्स बटन और यहाँ से थिक बॉक्स बॉर्डर को सिलेक्ट कर दूंगा। ये देखिए एक आउटलाइन बॉर्डर यहाँ पे अप्लाई हो गया है। अब मैं यहाँ पे पूरा salary slip को सिलेक्ट करके इसका बैकग्राउंड कलर वाइट कर दूंगा। ये मैंने सिलेक्ट किया और यहाँ पे फिल कलर से मैं वाइट कलर सिलेक्ट कर दूंगा तो इसका बैकग्राउंड जो है वो वाइट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे इन सेल को सिलेक्ट करके इनको थोड़ा बोल्ड कर दूंगा और नीचे जो इनकम और डिडक्शन है इनको भी सिलेक्ट करके बोल्ड करके थोड़ा इसका साइज इंक्रीज कर दूंगा।
और नीचे जो नेट सैलरी है इसको भी बोल्ड कर दूंगा। अब यहाँ पे मैं इनकम और डिडक्शन को सिलेक्ट करके एक कलर अप्लाई करूँगा फिल कलर बॉक्स से। फॉन्ट टैब से फिल कलर बॉक्स से आप क्लिक करके कोई भी कलर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एक कलर अप्लाई कर दिया। तो यहाँ पे मेरा डेकोरेशन का जो काम है वो पूरा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब मैं यहाँ पे आपको सारे सेल में फार्मूला अप्लाई करके दिखाऊंगा वन बाई वन। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए बेसिक सैलरी जो कि फिक्स्ड होता है हर एम्प्लॉय का, और उसके ऊपर D A, T A, H R A वो सारे कैलकुलेशंस होते हैं। तो अभी मैं आपको डी ए कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा जो कि बेसिक के ऊपर होगा। इसके लिए हम डालेंगे इक्वल साइन, फिर बेसिक सेल को सिलेक्ट करेंगे, इनटू जो परसेंटेज आपको प्रोवाइड किया है वही डी ए का परसेंटेज आप यहाँ पे दे सकते हो। मैंने यहाँ पे 54% कैलकुलेट किया है। अभी एंटर प्रेस करेंगे, करने के साथ ही डी ए का कैलकुलेशन हो जाएगा। सेम प्रोसेस फॉलो करके हम टी ए का करेंगे, इक्वल बेसिक इनटू 21/100। मैंने यहाँ पे 21% लिया है। जस्ट एक बार एंटर करेंगे, एंटर करने के साथ ही टी ए का कैलकुलेशन यहाँ पे हो जाएगा। फिर हम करेंगे H R A equal basic into eighteen by hundred. फिर एक बार एंटर प्रेस करेंगे, एंटर करने के साथ ही एच आर ए का कैलकुलेशन भी यहाँ पे आपका कंप्लीट हो जाएगा। अभी है ग्रॉस पे, ग्रॉस पे basic T A D A H R A का एडिशन होगा। इसके लिए हम लिखेंगे इक्वल सम, फिर फर्स्ट ब्रैकेट ओपन करेंगे और बेसिक से एच आर ए तक जितना सेल है इनको हम यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के साथ ही इन चारों का एडिशन यहाँ पे आपका आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि D A, T A, H R A और ग्रॉस का जो अमाउंट है वो यहाँ पे ज़ीरो है, क्योंकि मैंने अभी तक बेसिक सैलरी जो है वो यहाँ पे इनपुट नहीं किया है। बेसिक सैलरी अगर हम कुछ इनपुट करेंगे तो D A, T A, H R A और ग्रॉस का जो अमाउंट है वो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे आपको प्रोविडेंट फंड कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए हम सबसे पहले डालेंगे इक्वल साइन और प्रोविडेंट फंड बेसिक के ऊपर होगा, इसलिए हम यहाँ पे बेसिक को सिलेक्ट करेंगे इनटू एट बाई हंड्रेड। हम यहाँ पे eight percent provident fund calculate करेंगे बेसिक सेल के ऊपर। फिर एक बार एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के साथ ही आपका एट परसेंट प्रोविडेंट फंड यहाँ पे कैलकुलेट होके आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पे ज़ीरो आया है। अभी लोन, ई एस आई और टैक्स, इनमें अगर आप कुछ कैलकुलेशन करना चाहते हो तो कैलकुलेशन कर सकते हो। मैं यहाँ पे तीनों को ही ज़ीरो रखूँगा। अब मैं आपको टोटल डिडक्शन कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसमें इन चारों का एडिशन होगा। लिखेंगे equal sum S U M, first bracket open करेंगे और प्रोविडेंट फंड से लेके टैक्स तक पूरा सेल को यहाँ पे सिलेक्ट करके फिर ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर प्रेस करेंगे। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे आपका टोटल डिडक्शन जो है वो यहाँ पे आपको दिखाएगा। और अभी हम लास्ट में नेट सैलरी को कैलकुलेट करेंगे।
तो नेट सैलरी ग्रॉस पे से टोटल डिडक्शन को माइनस करके जो अमाउंट आएगा वो होगा आपका नेट सैलरी। तो यहाँ पे देंगे इक्वल साइन, यहाँ पे ग्रॉस पे मतलब कि टोटल एडिशन जो होगा वो माइनस टोटल डिडक्शन को सिलेक्ट करेंगे। फिर एक बार एंटर प्रेस करेंगे। एंटर करने के साथ ही आपका नेट सैलरी का जो अमाउंट है वो यहाँ पे आपको दिखाएगा। तो ये हो गया मेरा पूरा कैलकुलेशन का पार्ट। अब मैं आपको एक एम्प्लॉय का Salary Slip बना के दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे दूंगा एम्प्लॉय आईडी, फिर मैं यहाँ पे एक एम्प्लॉय का नाम लिखूंगा, उसके बाद मैं डालूंगा डेजिग्नेशन, और फिर यहाँ पे जो सैलरी का मंथ है वो Salary Slip का मंथ आप यहाँ पे दे सकते हो। मैंने यहाँ पे दिया दिसंबर 2020। अब यहाँ पे मैं बेसिक में टेन थाउजेंड रुपीज़ डालूंगा। आप कोई भी अमाउंट दे सकते हो। देने के साथ ही देखिए सारा कैलकुलेशन हो गया। सबसे पहले देखिए यहाँ पे डीए जो कि बेसिक का 54% था, तो 54% यहाँ पे दिखा रहा है। फिर टीए देखिए जो बेसिक का 21% था, तो बेसिक के अमाउंट के ऊपर 21% यहाँ पे दिखा रहा है। फिर एचआरए जो कि 18% था बेसिक के ऊपर, बेसिक का 18% यहाँ पे दिखा रहा है। और जो लास्ट में जो है ग्रॉस पे वो इन चारों का एडिशन यहाँ पे दिखा रहा है। फिर देखिए यहाँ पे प्रोविडेंट फंड जो कि बेसिक के ऊपर 8% था, वो भी कैलकुलेशन हो गया। फिर लोन, ईएसआई, टैक्स, इनका मैंने कुछ नहीं किया था, ये ज़ीरो ही है। और यहाँ पे टोटल डिडक्शन का अमाउंट भी यहाँ पे इन चारों का एडिशन दिखा रहा है। और लास्ट में जो नेट सैलरी है वो ग्रॉस पे से टोटल डिडक्शन को माइनस करके जो अमाउंट आता है वो यहाँ पे दिखा रहा है। अब मैं यहाँ पे आपको डिडक्शन में कुछ अमाउंट ऐड करके आपको दिखाऊंगा। जैसे कि लोन में मैं यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ ऐड करूँगा। ऐड करने के साथ एंटर करने के बाद ही यहाँ पे टोटल डिडक्शन में इनका एडिशन यहाँ पे हो जाएगा और नेट सैलरी से ऑटोमेटिकली फाइव हंड्रेड रुपीज़ डिडक्ट हो जाएगा, क्योंकि नेट सैलरी जो है वो ग्रॉस पे से टोटल डिडक्शन माइनस करके जो अमाउंट आता है वो है आपका नेट सैलरी। आप बेसिक में किसी भी अमाउंट को इनपुट कर सकते हो। इनपुट करने के साथ ही automatically D A, T A, H R A, gross pay, provident fund, total deduction and net salary automatically calculation हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पे देखिए मैंने बेसिक सैलरी में फाइव थाउजेंड रुपीज़ इनपुट किया है, ऑटोमेटिकली सारा कैलकुलेशन यहाँ पे हो गया है। तो ये था पूरा प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप एक्सेल में Salary Slip बना सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.